जी हाँ दोस्तो लाइका प्रोडेक्शन के ओफिसिल चैनल पर फिल्म 2.0 के ट्रेलर का लाइव लॉंच हो रहा है और आप उस पर देख पाएंगे कि किस परकार लॉंच किया जा रहा है इस फिल्म का ट्रेलर आपको बता दू कि 2.0 के ट्रेलर लॉंच इवेंट पर इतनी फैंस की भीर है जिसे देखकर हर कोई हैरान है आक्शा कुमार रजनी कांथ के साथ फिल्म की पूरी टीम फिल्म 2.0 के ट्रेलर के ग्रेंड लॉंच इवेंट पर मौजूद है और आपको बता दू कि क्रेजी फैंस की इतनी क्रेज है इस फिल्म को लेकर कि हैंस ने अक्षा कुमार और रजनी कांत को काफी जवरदस्ट तरीके से लॉंच इवेंट पर स्वागत किया आपको बता दू कि इस फिल्म के ट्रेलर को रिजी से भी ज़्यादा की क्वाइल्टी में रिलिज किया जा रहा है वहीं ये फिल्म अपने जवरदस्ट VFX के लिए मसुहूर तो है ही लेकिन इस फिल्म के ट्रेलर को और भी ज़्यादा खतरनाक दिखाया जाएगा इसमें आपको अक्षा कुमार का ज़्यादा रोल देखने को मिलेगा वहीं अक्षा कुमार का खतरनाक एक्षन देखने को मिलेगा वहीं बात करें रजनी कांत और एमी जैक्षन की तो वो दोनों इस फिल्म में रोबोट के किदार में होंगे और इन दोनों की भी काफी जवरदस्ट एक्षन दिखायी जाएगी दोस्तों आपको बता दू कि फिल्म 2.0 के ट्रेलर का लॉंच इवेंट चेन्ने के बहुत बड़े सिनेमा घर सत्यम सिनेमा में रखा गया है और वहाँ सुबह से ही लाखों की संख्या में दर्सकों की भीर दिखी है और आपको बता दू कि आप भीर और भी बढ़ता जा रहा है आपको बता दू कि फिल्म 2.0 के ट्रेलर को ठीक 12 बज़े रिलिज कर दिया जाएगा उसके बाद आप यूटूब पर लाइका प्रोडेक्शन के ओफिस्यल अकाउंट पर देख पाएंगे और दोस्तों आपको बता दू कि फिल्म 2.0 के निर्देशक का ये टारगेत है कि इस फिल्म के ट्रेलर के लॉण्च होते ही पहले ही दिल 20 मिलिएन वियूज हो जिसमें कम से कम 1 मिलियन लाइक्स हो हो और कम से कम एक लाग कमेंट हो हलाकि 2.0 के ट्रेलर के लाँच इवेंट पे फैंस की भीर और इस फिल्म के लिए फैंस का क्रेज को देखकर ऐसा लग रहा है कि उनका ये टारगेट जरूर कम्पलीट हो जाएगा वैसे भी फैंस इस फिल्म के ट्रेलर का इंतजार काफी दिनों से करते आ रहे हैं तो इस हिसाब से ये तो पक्का है कि फिल्म का ट्रेलर पहले ही दिन 20 मिलियन से ज़्यादा व्यूज पाने में काम्याब हो जाएगा हलाकि इस ट्रेलर के रिलिज के बाद ही ये पता चल पाएगा कि फैंस को इस फिल्म का ट्रेलर कितना पसंद आता है वैसे दोस्तों आपके हिसाब से इस फिल्म के ट्रेलर के पहले दिन में कितना भ्यूज मिल सकता है कमेंट सेक्षन में जरूर लिखे और हमारा ये न्यूज अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें अप्रस्ट बाल इकन